AI का यूज़ करके जहां पर सिर्फ एक सॉफ्टवेयर की सब्सक्रिप्शन जो थी वो सौ रुपये थी और उस सौ रुपये से कैसे हमने तीन लाख का रेवेन्यू जनरेट किया वो आज इस video में बताऊंगा।
आज मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। ये मेरी कहानी है। जब मैं सिर्फ दस साल का था, उसी छोटी उम्र में मेरे पिता और मां का तलाक हो गया था।
डेढ़ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू हमने सिर्फ बिना फेस दिखाए बनाया है और आप कैसे ये कर सकते हैं वो भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, आप सभी को मेरा प्रेम पूर्वक नमस्कार। प्यारे साथियों, काफ़ी दिन बाद लौटा हूँ एक एनर्जी के साथ और एक ऐसी video लेकर जहां पर अगर आप ये पूरी video देखते हैं तो मैं आपको चैलेंज कर सकता हूं ये एक video एक करोड़ से ज़्यादा की है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? देखिए दोस्तों, मैं YouTube पर इस तरह की कमिटमेंट हमेशा नहीं करता हूँ, मैं हमेशा कुछ भी एक्सट्रीम में बातें नहीं करता हूँ कि, लेकिन आज जो चीज़ मैं कह रहा हूँ वो कैसे फैक्ट है, कैसे रियल है, उसको आज मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा। आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, पिछला ही महीना सितंबर, इस सितंबर में हमने सिर्फ AI का यूज़ करके जहां पर सिर्फ एक सॉफ्टवेयर की सब्सक्रिप्शन जो थी वो सौ रुपये थी और उस सौ रुपये से कैसे हमने का रेवेन्यू जनरेट किया वो आज इस video में बताऊंगा और आप कैसे ये कर सकते हैं वो भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। प्यारे साथियों, देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी मैं कोई नई video लेकर आता हूँ तो मेरी हमेशा हमेशा से मैं ये सोचता हूँ कि जब भी मैं आपके आप लोगों के लिए वैल्यू लेकर आऊँ, कंटेंट लेकर आऊँ, तो वो वैल्यूएबल कंटेंट होना चाहिए, वहाँ से रिजल्ट आने चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि मैं कुछ भी डाल रहा हूँ सिर्फ व्यूज़ के लिए। प्यारे साथियों, एक बात आपसे ईमानदारी से कहना चाहता हूँ कि जो भी YouTube पर आता है उसका जो अल्टीमेट एम या गोल होता है वो होता है पैसा कमाना। इसमें कुछ बुरा नहीं है और मेरा भी यही है। मैं किसी भी तरह ये नहीं, अपने आप को साबित नहीं करना चाहता। मैं ऐसा नहीं कहना चाहता कि मैं भगवान हूँ और मैं किसी तरह से पैसा नहीं कमाऊंगा, क्योंकि this is my bread and butter. यहाँ से मैं रेवेन्यू जनरेट करना चाहता हूँ, मैं पैसे कमाना चाहता हूँ, लेकिन मेरे वर्क एथिक्स के साथ, जहाँ पर मैं कुछ भी ऐसा प्रमोट नहीं करना चाहता जो आप लोग जितना मुझे प्यार करते हैं। मैं सच बता रहा हूँ, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इतना प्यार अगर आप मुझे करते हैं तो मैं बदले में क्या दे सकता हूँ वो आज इस video में आपको बताता हूँ। आप सिर्फ ये video देखिए, यहाँ से अगर आप बिना फेस दिखाए अच्छा रेवेन्यू जनरेट करना चाहते हैं तो मेरे साथ बने रहिए अगले 15 से 20 मिनट, और आपको एक ऐसी स्ट्रेटेजी देकर जाऊंगा, अगर आप इसको इंप्लीमेंट करते हैं तो 2025 में फाइनेंशियली आपको दुखी होने की ज़रूरत नहीं होगी, ये मैं आपको वादा करता हूँ। अच्छा, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे एफर्ट आपको अच्छे लगते हैं, हालांकि अच्छे लगते हैं मुझे कमेंट्स आप लोगों के मिलते हैं, आ, बहुत शुक्रगुजार हूँ आप लोग इतना प्यार देते हैं। तो अगर अच्छा लगता है, वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक कर दिया कीजिए, इससे रीच बढ़ती है वीडियोस की और लोगों के पास ये video पहुंचती है। आइए video में आगे चलते हैं। एक, एक चीज़ आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो video है यहाँ पर साढ़े नौ मिलियन व्यूज़ हैं, ये सितंबर का है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो रेवेन्यू है वो सारा रेवेन्यू AI से है। AI से video है, AI से वॉइस ओवर है, AI से कंटेंट है, मतलब 100% AI content है। मैं आपको दिखाऊंगा भी और आपको बताऊंगा किस तरह से ये बनता है। और आप ये समझिए कि अगर आपके पास ऐसे 5 चैनल हैं तो आप कितना अच्छा रेवेन्यू बना सकते हैं। चलिए मैं बात करता हूँ कंटेंट की। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैंने आपसे कहा कि कैसे हमने 100 रुपये इन्वेस्ट करके हमारी टीम ने एक सब्सक्रिप्शन लिया। आ, हम AI पे स्विच कर रहे हैं। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं जब भी हम content creation में होते हैं, तो कई बार YouTube अपने आप को अपडेट कर देता है और अगर कंटेंट क्रिएटर अपने आप को अपडेट ना करे तो वो पीछे छूट जाता है। और बहुत से मेरे बहुत से चैनल हैं जो जिस पे बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आते, जिस पे 1 मिलियन से ज़्यादा फॉलो सब्सक्राइबर्स हैं पर व्यूज़ नहीं आते। उसका रीज़न है वहाँ पर हम अपडेट नहीं कर पाए। मैं अपनी गलतियों को ईमानदारी से स्वीकार करता हूँ और वही चीज़ें आपको बताता हूँ कि आप वो चीज़ ना करें। पर इस चैनल की अगर मैं बात करूँ, मैं दूसरे चैनल की बात कर रहा हूँ एफ डी टी वी की, जिसको मैंने आप लोगों को दिखाया है। ये एम एस टी वी है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे AI से कंटेंट है और लगभग पिछले महीने 3 लाख से ज़्यादा का हमने रेवेन्यू किया है। अगर 40 दिन के आसपास का अगर आप रेवेन्यू देखें तो लगभग 3 लाख के आसपास है। वो 3 लाख पूरा का पूरा AI से है। 100 रुपये इन्वेस्ट कहाँ किए, कैसे AI VIDEOS आई, कैसे AI से एनिमेशन की, कैसे वॉइस ओवर किया, डिटेल में डिस्कस करते हैं। मुझे मालूम है कि बहुत सारी बातें करते करते टॉपिक से हम थोड़ा सा भटक जाते हैं, मुझे माफ़ कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों एक बार मैं चाहूँगा कि आप एक बार ये video देखिए और इनमें देखिए कि किस तरह से इमेजेस यूज़ हुई हैं, वीडियोस यूज़ हुई हैं और जो वॉइस ओवर है वो किस तरह से है। यहाँ पर मैं इस video पे क्लिक करता हूँ। इस पे जो व्यूज़ है पूरा ये AI से बना हुआ है। अभी जो इंसिडेंट हुआ था कोलकाता में, एक बहुत ही सेंसिटिव इंसिडेंट था। और यहाँ पर क्या होता है, चलिए मैं पहले इसको बता देता हूँ वरना फिर हमारी बातें लंबी हो जाती हैं। यहाँ पर 3.6 मिलियन व्यूज़ है और इसका रेवेन्यू लगभग 800 डॉलर के आसपास है। तो इस video के एक बार आप एक क्लिप देखिए।
डॉक्टर बिटिया को न्याय दिलाने की मुहिम दिन ब दिन जोर पकड़ती जा रही है और अब कोलकाता रेप और मर्डर केस में एक चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। जी हां, एक ऐसा खुलासा जिसे सुनकर आप लोगों के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। और ये खुलासा किसी और ने नहीं बल्कि एक महिला ने किया है जिसके बेटे का एक्सीडेंट हो गया था और वो उस रात अपने बेटे को लेकर।
चलिए अब मैं पहले इस कंटेंट की बात करता हूँ। प्यारे साथियों देखिए, हर एक कंटेंट की एक अपनी डिफरेंट ऑडियंस होती है, यानी कि ये जो कंटेंट है ये एक अलग तरीके की ऑडियंस देख रही है। मेरी जो डॉक्यूमेंट्री वीडियोस होती हैं दूसरे चैनल्स पे वो अलग ऑडियंस देखती है। अगर अभी इस वक्त जो मैं आप लोगों के लिए कंटेंट क्रिएट कर रहा हूँ, आप लोग की एक अलग तरीके की ऑडियंस है। आप लोग चाहते हैं जीवन में आगे बढ़ना, आप लोग चाहते हैं कि रेवेन्यू कैसे बनाएं, तो इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ। सेम उसी तरह ये video है उन लोगों के लिए जो लोग न्यूज़ देखते हैं। यहाँ पर जो ऑडियंस की एज होती है वो होती है लगभग 25 से 35, 40, 45 के आसपास। तो उस तरह के लोग आ, ये कंटेंट देखते हैं। आपको पता है ये जो कोलकाता का इंसिडेंट था ये सेंसिटिव इंसिडेंट था। यहाँ पर आ, जो भी हुआ आपको, आप सभी को पता है। तो हमारे सामने चैलेंज ये था कि हमें अपने लिमिटेशंस में रह के एक ऐसा कंटेंट बनाना है जो न्यूज़ देखने वाले लोग देखें।
तो यहाँ पर भाषा पूरी तरह से बदल जाती है। आप समझिए, आपको एंगेजमेंट लाना है अपनी वीडियो के अंदर और आपको पता है कि आपकी ऑडियंस कौन है, कौन लोग आपको देख रहे हैं। देखिए, जब भी हम कंटेंट बनाते हैं ना, तो हमें ये ध्यान रखना है कि मुझे वो प्रोडक्ट बनाना है जो जनता डिमांड कर रही है, जो लोग देखना चाहते हैं। अगर मैं सिर्फ वो चीज़ें बनाने लगूँ जो मुझे पसंद है, जैसा आमतौर पे कहा जाता है आप वो कीजिए जो आपको पसंद है, वो चीज़ें अलग हैं, है ना, वो दूसरी जगह पे अच्छी लगती है। पर यहाँ पर हमें देखना है कि जो हमारी ऑडियंस डिमांड कर रही है, जो आ, उनको चाहिए, वो हम क्रिएट करके उनको दें। तो ये कंटेंट हमने बनाया। इसमें मैं बिल्कुल अपना समय नहीं देता हूँ। मैं आपको सच बताऊँ, ये सारा जितना भी काम है ये अश्वनी मैनेज करते हैं, मुझे बिल्कुल समय नहीं देना होता। हम एक हफ्ते में कभी डिस्कस कर लेते हैं कि किस बारे में वीडियोस चल रही हैं, क्या चल रहा है, तो मेरे लिए बड़ा आसान हो जाता है कि अपने दूसरे काम पे फोकस करना। यहाँ पर आप देखेंगे 3.6 मिलियन व्यूज़ है। यहाँ पर जो वॉइस ओवर यूज़ हुआ है उसके बारे में अगर मैं बात करूँ, या फिर जो इमेजेस यूज़ हुई हैं उसके बारे में मैं बात करता हूँ। आइए, तो यहाँ पर जो ये एक आप देख रहे हैं वेबसाइट है, जेन क्राफ्ट नाम है इसका, किसी तरह का स्पॉन्सर नहीं है। ये सिर्फ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारी टीम इसे यूज़ करती है। तो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर इसमें आप ध्यान से समझिए, अभी मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जाकर इसको ख़रीद लीजिए, परचेज़ कर लीजिए। अभी मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि फ्री में आप क्या सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। जब आपके पास रेवेन्यू आने लगे तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। हालांकि ये तो हमारे पास आ, कई सालों से है, लगभग एक डेढ़ साल से है, लेकिन पिछले महीने हमने इसका जो सब्सक्रिप्शन लिया है वो लगभग एक सौ बीस रुपये के आसपास है, वन ट्वेंटी रुपीज़। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको किसी भी तरह की AI इमेज चाहिए, जैसे अभी आप सभी को पता है कि सर रतन टाटा का डिमाइस हुआ है, तो वहाँ पर एक कंटेंट आप देख रहे हैं हमारी टीम बना रही होगी, तो उन्होंने सर्च किया Ratan Tata talking to a person, तो यहाँ पर ये हमें एक इमेज देता है। ध्यान से समझिएगा, मैं आपको सिर्फ ये नहीं बता रहा कि यहाँ पर आप एक कमांड देंगे, प्रॉम्प्ट देंगे और आपको एक इमेज दे देगा, आप उसको जाकर यूज़ कर लीजिए। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर मुझे एक्यूरेट इमेज चाहिए, मान लीजिए मुझे अपनी इमेज चाहिए AI, तो मैं यहाँ पर अपनी ऐड योर फोटो, यहाँ पर मैं अपनी जो इमेज है उसको ऐड कर दूंगा और यहाँ पर मैं लिख दूंगा कि an Indian person talking to a person, तो वो मुझे बात करते हुए एक आ, दूसरे आदमी को लेकर आएगा और एक मेरे साथ एक इमेज वो मुझे क्रिएट करके देगा। और इसमें क्या किया जा सकता है, अगर आप यहाँ पर आप देखेंगे वाइड में आप सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ जो मॉडल है वो इंस्टा रियलिस्टिक हो जाएगा। फ्री में भी बहुत सारे मॉडल हैं। आ, मुझे मालूम है कि थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आपको आ रही है, लेकिन आप जब यहाँ पर जाएंगे और इसको देखेंगे, समझेंगे तो बहुत ही क्लियर हो जाएगा। बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, बहुत इसमें ऐसा कॉम्प्लिकेटेड कुछ नहीं है। तो यहाँ से हमने वो सारा सारी वीडियोज़ ली हैं, कोलकाता की जितनी भी वीडियोज़ हमारे चैनल पर हैं आप जाकर देखिएगा, तो वहाँ पर सारी जो इमेजेस है वो यहाँ से क्रिएट की गई है। तो इमेज के लिए तो ये हो गया। अब आप ये समझिए कि मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर, आ, बड़े ध्यान से समझिएगा। आप सभी को पता है कि एनिमेशन हुआ करती थी, अब टाइम वो आ गया जब एनिमेशन का जो दौर है वो धीरे-धीरे ख़त्म हो रहा है। इसलिए क्योंकि हमारे लिए जो AI है वो सारा काम आसानी से करके दे देता है। हालांकि आपको पता है वहाँ पर हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, वहाँ पर हम अपनी मर्ज़ी से कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी बहुत सारे ऑप्शन अभी से अवेलेबल हैं। आप सोचिए चार साल बाद इसका क्या हाल होगा। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, मैं एक कमांड देता हूँ। तो दोस्तों इस कमांड को देने से पहले हम क्या करते हैं, आ, एक ऑप्शन और होता है हमारे पास, ऐड योर फोटो। अगर यहाँ पर हम चाहें कि आ, सर रतन टाटा की जो इमेजेस हैं वो एक्चुअल हों तो हम उनकी एक रियल इमेज को यहाँ पर ऐड कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे, इसको हम कंटिन्यू करते हैं, यहाँ से हम ये रेशियो ले लेते हैं, डन। यहाँ पर ये इमेज ऐड हो गई है। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे मॉडल होते हैं बहुत सारे, बहुत सारे फ्री मॉडल्स होते हैं। रियलिस्टिक पे हम ले लेते हैं, यहाँ नीचे हम लोग चलते हैं, यहाँ आप देखेंगे बहुत सारे मॉडल्स हैं, फ्री हैं। बेसिकली ये क्या होता है, ये डिटेल होती है। कुछ आ, ऐसे मॉडल्स होते हैं जो बहुत डिटेल नहीं देते, कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत हमें डिटेल लाकर देते हैं। आ, हमारी टीम बेसिकली यूज़ करती है इंस्टा रियलिस्टिक, यहाँ पर हम लोग इसे ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। तो उसके बाद आप देखेंगे रेश-, रेशियो में आएंगे तो नाइन सिक्सटीन, मैं यहाँ पर कमांड देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि सर रतन टाटा यहाँ पर हैं, वो किसी से बात कर रहे हैं, इसने हमें एक डिटेल्ड एक इमेज दे दी है। हम क्या कर सकते हैं, इस, इस इमेज के साथ और एनिमेशन इसके साथ कर सकते हैं। हमें कुछ लिपसिंग करवानी है या हमें इसको एनिमेट करना है तो हम देखते हैं। मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, आप देखेंगे आ, यहाँ पर एक एप्लीकेशन के साथ मैं आपको और रूबरू कराऊंगा। यहाँ पर हम लोग इसको डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। चलिए मैं आपको मिलवाना चाहता हूँ पीका से। यहाँ पर आप देखिए, ये एक ऐसी आ, ऐसा एप्लीकेशन आप बोलिए, ऐसा सॉफ्टवेयर बोलिए, ऐसी वेबसाइट बोलिए जो हमें हमारे हिसाब से AI VIDEOS लाकर देती है। मैं चाहता हूँ कि सर रतन टाटा की एक वीडियो हो मेरे पास जो जो ऐसी लगी मुझे कि वो एनिमेटेड है, वो किसी से बात कर रहे हैं। अब सोचिए इस चीज़ को क्रिएट करने में एनिमेटर्स को कितना समय लगता होगा, आपको यकीन नहीं होगा, मैं आपको सच बता रहा हूँ, सिर्फ इतना सा क्रिएट करने में उनको दस घंटे बारह घंटे लगते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, हम ट्राई पीका करते हैं। इन सभी एप्लीकेशंस की हमारे पास, हमारी टीम के पास सब्सक्रिप्शन रहती है, आ, लेकिन मैं आपसे कहूँगा कि अभी आप इसमें इन्वेस्ट ना करें, अभी आप सिर्फ सीखें, फ्री वर्जन पर जाएं। और यहाँ पर अगर आप इनको ईमेल करते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं कि अब वो आपको एक या दो महीने के लिए यूज़ करने के लिए वो टूल दें तो वो कंपनी आपको देती है। और ये सिर्फ मैं आपको बोल नहीं रहा हूँ, मैंने ऐसा किया है। बहुत सारे कॉस्टली जो टूल्स होते हैं, हम लोग एक बार जाते हैं उनके पास और उनसे बोलते हैं तो वो हमें देते हैं। चलिए यहाँ पर मैं चलता हूँ। देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन देखेंगे आप इमेज का। हम यहाँ पर वही इमेज लाते हैं जो मैंने जेनक्राफ्ट पर क्रिएट की है। यहाँ सर रतन टाटा बात कर रहे हैं और वही कमांड जो मैंने वहाँ पर दी थी वही कमांड मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं हमारे पास। यहाँ पर आप देखेंगे 1.5, एक वर्जन हमारे पास और होता है वो होता है 1। यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँ तो आप देखेंगे पी का 1.0। तो 1.5 में क्या है कि आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, थोड़ा डिटेल्ड आता है यहाँ पर। मैं इसको यहाँ पर कमांड देता हूँ, हमने इमेज ऐड कर दी है। फिर से मैं यहाँ पर वही लिखता हूँ। चलिए हमने यहाँ पर कमांड दे दिया है। अब देखते हैं वो हमारी उस इमेज को क्या करके हमें देता है। तो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर कुछ ही मिनट के अंदर आपको ये एक वीडियो लाकर दे देगा 5 सेकंड की। आप देख रहे हैं इस टाइमिंग को आप बढ़ा भी सकते हैं अपने जो वॉइस ओवर है उसके अकॉर्डिंग। मैं आपको कुछ चीज़ें और बताऊंगा। यहाँ पर आप देखिए कितना अच्छा और शानदार ये एक वीडियो लिपसिंग भी हो रही है, यहाँ से गर्दन भी हिल रही है, वहाँ पर सारी चीज़ें रियलिस्टिक लग रही हैं। अब इस एनिमेशन को अगर आप एनिमेट करने बैठेंगे तो एक तो आपको महंगे टूल्स लेने पड़ेंगे, उसके बाद आपके पास समय होना चाहिए इस एक सिर्फ 5 सेकंड की एक इस तरह की वीडियो को क्रिएट करने के लिए। लेकिन हमारे पास इतने ऑप्शन है कंटेंट क्रिएट करने के। अगर आप अच्छा ऑथेंटिक सुंदर कंटेंट बनाना चाहते हैं तो आपके पास बहुत सारे सुंदर ऑप्शन है, जैसे इस प्रकार से। अगर मान लीजिए आप कुछ ऐसा कंटेंट बना रहे हैं जहां पर आपको बहुत जल्दी से कंटेंट लेकर देना है, तो आप वीडियो पर मत आइए, आप जेनक्राफ्ट से इमेज क्रिएट कीजिए और वहां पर वॉइस ओवर पे जाइए और एक कंटेंट आप बनाइए। एक बार रिकैप करते हैं। मैंने आपको बताया कि जब भी आप जेनक्राफ्ट पर जाएंगे तो यहाँ पर आप जो भी कमांड देते हैं वो आपको एक AI इमेज ला कर देगा। यहाँ पर आप इमेज ऐड करेंगे जिसकी भी आपको AI इमेज चाहिए और डिटेलिंग में इमेज को ला कर देगा। कुछ मॉडल्स आप सेलेक्ट कीजिए, है ना, उसके बाद आप रेशियो सेलेक्ट कीजिए और जनरेट कर दीजिए। इमेज आ गई। अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो डाउनलोड करके अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में लेकर जाइए और एडिट करिए। अगर आप चाहते हैं थोड़ा और अच्छा कंटेंट बनाना, जैसे आप एक एनिमेटेड मूवी बनाना चाहते हैं, वो भी बना सकते हैं। सिर्फ अब मैंने आपको छोटी सी चीज़ बताई है, अब आप जितना अपनी क्रिएटिविटी यहाँ पर लगाएंगे आपको उतने शानदार रिजल्ट आपको मिल, देखने को मिलेंगे। मैं आपको एक और वीडियो दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर, आप इसको देखिए और आप देखिए यहाँ पर किस तरह से ये पूरा, मैं चाहूँगा कि एटलीस्ट 10 से 15 सेकंड आप इसको ज़रूर देखें। देखिए जब तक आप इन चीज़ों को देखेंगे नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। आप देखिए किस तरह से वॉइस ओवर के साथ वो इमेज और वो सब सिंक है। देखिए
आज मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। ये मेरी कहानी है। जब मैं सिर्फ 10 साल का था, उसी छोटी उम्र में मेरे पिता और मां का तलाक हो गया था।
तो आपने ये वीडियो देखी, अब आप देखिए कितना शानदार तरीके से ये बना है। अगर इसी को हम एनिमेट करने बैठे ब्लेंडर वगैरह में, तो आप समझिए कि कई महीनों हमें लग जाएंगे इस 10 मिनट की एक वीडियो क्रिएट करने में। तो मैंने आपको बताया ये कर सकते हैं। अभी मैं सिर्फ इमेज वाले पार्ट पे हूँ, हम लोग वॉइस ओवर वाले पे चलते हैं। देखिए वॉइस ओवर में क्या होता है, हमारे पास एक 11 लैब्स करके एक टूल है, लेकिन आप ये समझिए कि अगर आप इसको आ, कुछ चीज़ें आपको एक्सपीरियंस के आ, हिसाब से जो मुझे मिली हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ बेसिक और डिटेल चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ जो मुझे मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से आ, मिली हैं। सबसे पहली चीज़, जब कभी आप समझिए कि यहाँ पर 11 लैब से काफ़ी सारे वॉइस ओवर्स यहाँ से ले रहे हैं, अगर किसी एक मॉडल की आवाज़ बहुत ज़्यादा YouTube पर यूज़ होती है तो YouTube का जो एल्गोरिदम है वो उसको समझ लेता है, डिटेक्ट कर लेता है। अगर वहाँ पे किसी एक मॉडल के पास व्यूज़ ज़्यादा आ रहे हैं और आपने उसी मॉडल को लेके अपना वॉइस ओवर किया है तो आपके भी व्यूज़ ज़्यादा आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये एक एल्गोरिदम है। जैसे कि अगर मान लीजिए एडम की यहाँ से आवाज़ जो है वो बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, हालांकि हम हमेशा, मेरा तो हमेशा से ये कोशिश रहती है कि हम कुछ अलग करें, डिफरेंट करें, तो हम वहाँ पर चैलेंज देते हैं कि हम अलग वॉइस ओवर और वो सारी चीज़ें अलग करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि अगर किसी कोई ऐसा मॉडल है जिसकी आवाज़ ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं तो आप भी वो कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास सबसे पहला तो होता है टेक्स्ट टू स्पीच। आप यहाँ पर कोई भी आर्टिकल लेकर आइए, मैं ऐसा समझता हूँ कि अगर आप रतन टाटा, सर रतन टाटा के ऊपर वीडियो बनाना चाहते हैं, उनके लाइफ के बारे में बनाना चाहते हैं, तो आप देखिए कितने आसानी से आप सारी चीज़ें दिखा सकते हैं। उनका बचपन दिखा सकते हैं, कमांड दिया आपने कि चाइल्डहुड की जो पिक्स है, आपने रतन सर रतन टाटा की जो इमेज है वहाँ पर जेनक्राफ्ट में ऐड की, उसके बाद आप चाइल्डहुड पिक्चर्स लिखेंगे तो वो उसी हिसाब से वो आपको क्रिएट करके देगा। आप उसको पीका में जाके एनिमेट कीजिए और वापस लाइए। तो यहाँ पर हम लोग सर्च करते हैं आ, सर रतन टाटा की जो कहानी है वो क्या है, यहाँ पर हम सर्च करते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे आर्टिकल आ जाते हैं, है ना। तो इन आर्टिकल्स पे किसी का कॉपीराइट नहीं होता, मैं आपको बार बार बोलता हूँ। यहाँ से हमने इसको लिया, अब मैं इसको पूरी तरह से कॉपी कर सकता हूँ। अगर मुझे लगता है कि मैं अपने एंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए यहाँ पर कुछ चीज़ें और यूज़ कर सकता हूँ, जैसे आपको पता है कि सर रतन टाटा की कितनी रिस्पेक्ट है भारत में और इन्होंने इनका जो कंट्रीब्यूशन है, चाहे वो भारत की जीडीपी में हो या फिर इंडस्ट्री में वर्ल्ड लेवल पे भी अगर कंट्रीब्यूशन देखा जाए तो इतना ज़्यादा है, और सिर्फ उसी वजह से इनको रिस्पेक्ट इतनी ज़्यादा मिलती है, चाहे वो घर में छोटे से छोटा सामान हो या फिर अपनी गाड़ियाँ हों या प्लेन तक भी आप देखेंगे तो टाटा ने हमें काफ़ी आगे बढ़ाया है। तो यहाँ से हम इसको कॉपी कर सकते हैं और चलिए मान लेते हैं मैं यहाँ करता हूँ यहाँ से मैंने कॉपी किया, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और मैं इलेवन लैब्स में जाता हूँ। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट। अब आप देखिए यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे मॉडल्स होते हैं, है ना। तो सबसे अच्छी बात ये होती है कि हर एक कंटेंट के हिसाब से हमें मॉडल चुनना होता है कि अगर कोई इमोशनल कंटेंट है तो वहाँ पर कोई ऐसा मॉडल हमें चाहिए जो स्लो पेस में बोले, आराम आराम से बोले, जहाँ पर म्यूज़िक के साथ हम उसको लगा सकें। और कोई क्राइम बता रहा है तो आपको ऐसा चाहिए जो फास्ट पेस पे कहानी को लेकर जाए और फटाफट जल्दी जल्दी न्यूज़ की तरह वहाँ पर दे। तो ये एक ऐसी कहानी है जहाँ पर मुझे थोड़ा सा स्लो चाहिए, तो मैं एक मॉडल यहाँ पर है, इस मॉडल को आप देखिएगा, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और मैं जनरेट स्पीच पे क्लिक करता हूँ।
साल उन्नीस सौ सैंतीस में जन्मे रतन टाटा का पालन पोषण 1948 में उनके माता पिता के अलग होने के बाद उनकी दादी नवाजबाई टाटा ने किया था। रतन टाटा साल उन्नीस सौ बासठ में कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से बीटार्क की डिग्री प्राप्त की थी।
अब आप यहाँ पर देखेंगे कि एक स्लो पेस के साथ कहानी जैसी हमें चाहिए, वहाँ पर हमें एक वॉइस ओवर मिल गया। क्या यहाँ पर काम ख़त्म हो गया? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। आ, यहाँ पर हमें क्या करना है, अब आप यहाँ पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हिस्ट्री में आप देखेंगे तो यहाँ पर आप यहाँ से इसको वेव में भी डाउनलोड कर सकते हैं और एम पी थ्री में, मैं वेव में कर लेता हूँ। यहाँ पर आप डाउनलोड करेंगे तो ये जो पूरा आर्टिकल है आपको वो कॉपी करके दे देगा। यहाँ पर आप कहीं भी आप सेव कर लीजिए। तो ये तो इस तरीके की चीज़ें हो गई। मैंने आपको बताया कि इमेज कैसे आप फाइंड करेंगे, उस इमेज को वीडियो में कैसे आप बनाएंगे, उसके बाद वॉइस ओवर कैसे करेंगे, कंटेंट कैसे लेकर आएंगे, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। यहाँ पर कुछ चीज़ें और मैं आपको बताता हूँ। एक ऑप्शन और है यहाँ पर हमारे पास, वॉइस चेंजर। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपका लहजा अच्छा है, आप पढ़ सकते हैं चीज़ों को, तो आप उसको पढ़िए और यहाँ पर वॉइस चेंजर में जाके इसी मॉडल को, इसी मॉडल से आप अपनी वॉइस को चेंज कर लीजिए। होगा क्या, तो जिस फ्लो में आपने बोला है, जिस फ्लो में, चाहे आप वहाँ बीच में हंसे हों, चाहे आपने बीच में ब्रेक लिया हो, तो जिस फ्लो में आप आ रहे हैं वो फ्लो आपको वहाँ से मिल जाएगा और आवाज़ आपको यहाँ से मॉडल की मिल जाएगी। तो वो बहुत अच्छा कंटेंट एक हो जाएगा। इस तरीके से आप कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों देखिए, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि पैसे कमाने का कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर YouTube पर क्या कहीं भी कोई आपको बोलता है कि आप एक ही दिन में रातों रात अमीर हो जाएंगे, तो आप यकीन मानिए कि आप ठगे जाने वाले हैं और सावधान रहिए, स्कैम होने वाला है। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप अगर कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करते हैं और अपने कंटेंट को इम्प्रूव करते जाते हैं, देखिए ये तो आपको ध्यान रखना ही होगा कि आपकी जो ऑडियंस है वो कौन है, किस तरह का कंटेंट बना रहे हैं, पर साथ ही साथ आपको सेम निश में अपने कंटेंट को इम्प्रूव करते जाना होगा। हर एक दिन आपका जो कंटेंट है वो इम्प्रूव होना चाहिए। चलिए यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, AI ने हमारे लिए चीज़ें बहुत आसान कर दी हैं। आप ये समझिए, आज से अगर मैं लगभग तीन साल पहले अगर जाता हूँ या दो साल पहले भी, हाँ तीन साल पहले अगर मैं बात करूँ तो मैंने लगभग तीन तीन लाख रुपए वॉइस ओवर आर्टिस्ट को हमने दिए हैं। ये अलग बात है कि वहाँ से रिटर्न भी हमारे पास अच्छे आए हैं, आ, वो कुछ परसेंट ही हुआ करता था, लगभग दस बारह लाख वहाँ से अगर मैंने दिए हैं तो आए भी हैं। आ, लेकिन साथ ही साथ अब चीज़ें इतनी आसान हो गई, YouTube खुद AI को सपोर्ट कर रहा है और सपोर्ट करे भी क्यों ना, आने वाला जो टाइम है वो AI का है। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप अभी से शुरू करते हैं कंटेंट तो मुझे लगता है कि आप अच्छा कंटेंट क्रिएट करना समय के साथ सीख जाएंगे। ऐसा नहीं है कि मैंने आपको चीज़ें बताई और आप कल अगर कंटेंट क्रिएट करने बैठे तो आप उस लेवल का कंटेंट बना पाएँ जैसा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपसे। लेकिन मैं एक वादा ज़रूर कर सकता हूँ, अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ उस चीज़ को करते रहते हैं इम्प्रूव, तो आप एक या डेढ़ महीने के बाद एक शानदार कंटेंट जनरेट करने में, बनाने में कामयाब होंगे। इस चैनल पे मैंने आपको हर एक चीज़ बताई है जो अच्छा रेवेन्यू जनरेट करने के लिए होना चाहिए, फ्री में भी और पेड भी। वैसे तो मेंटोरशिप मैं लेकर आया, तीस दिन की मेंटोरशिप थी जहां पर मैं लाइव आप सभी के साथ बैठ के बताता था। उसके बाद मैंने फ्री में भी इक्कीस दिन की सीरीज़ चलाई जहां पर मैंने सब चीज़ें बताई और आज भी इस video में वो सारी इन्फॉर्मेशन दी जो किसी एक अच्छे पेड कोर्स में होता है। आ, मैं ईमानदारी से कहना चाहता हूँ कि मुझे पैसे कमाने से रिलेटेड कोई भी चीज़ों अगर वो मेरे वर्क एथिक्स में आती है तो मैं उसको प्रमोट ज़रूर करता हूँ। अगर मेरा कोर्स बीस हज़ार का भी होगा तो भी मैं आप सभी के सामने लेकर आऊँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि जो चीज़ मैं आपको डिलीवर कर रहा हूँ, जो मैं आपको बता रहा हूँ, वो रिटर्न लेकर आएगी। देखिए, आप कभी भी ये मत सोचिएगा कि आपने कुछ चीज़ में इन्वेस्ट किया और वो आप बिना मेहनत किए वहाँ से चीज़ें हासिल कर पाएंगे, ऐसा कभी नहीं होगा। और मैं आपको ये भी ईमानदारी से बताता हूँ कि इस YouTube पर इतनी सारी इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप किसी कोर्स में एनरोल ना भी करें तो भी आप वो सारी चीज़ें सीख लेते हैं। पर किसी कोर्स में या मेंटोरशिप में एनरोल करने का मतलब ये होता है कि आपको वो सारी चीज़ें सीरीज़ में मिलती हैं, सिर्फ इतना सही है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को पता है एम एस टी वी पे लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू हमने सिर्फ बिना फेस दिखाए बनाया है, जिसमें किसी तरह का कोई फेस हमने नहीं दिखाया और वहाँ से अच्छा रेवेन्यू लेकर आए। अभी AI पे हमने स्विच किया है, वहाँ से भी मैंने आपको बताया कि लास्ट लगभग तीस पैंतीस दिन के अंदर हमने कैसे 3 लाख का रेवेन्यू जनरेट किया। और आ, ये AI हमने काफ़ी पहले से शुरू किया है दूसरे चैनल्स पे, पर इस पे जो हमने किया है वो लगभग तीस पैंतीस दिन पहले से शुरू किया है। एक और चीज़ जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ, तो मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे ये एक प्रोग्राम है जो मैं आ, इन दिनों चला रहा हूँ। ये कब तक चलता रहेगा या कब तक मैं आप सभी के साथ इसको लाऊंगा, मुझे लगता नहीं है कि इस महीने के बाद ये अवेलेबल होगा। यहाँ पर क्या है कि FACELESS FAME, यहाँ पर आप बिना फेस दिखाए कैसे अच्छा रेवेन्यू बना सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने डिटेल में बताई हैं। एक एक क्लास एक घंटे से ज़्यादा की है, डेढ़ घंटे से ज़्यादा की है। इसमें आप एनरोल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो एक्चुअल प्राइस है फाइव ट्रिपल नाइन, उसके बाद हमने डिस्काउंट किया था वन ट्रिपल नाइन। पर अभी मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये है, अगर आप COUPON CODE यूज़ करते हैं first hundred, F I R S T hundred, अगर आप ये कूपन एनरोल करते हैं, इसमें अप्लाई करते हैं, तो आपको ये प्रोग्राम, आप इस प्रोग्राम में नाइन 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 यानी ट्रिपल नाइन में आप एनरोल कर पाएंगे। और यकीन मानिए इसमें आप देखिए सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। मैंने हमेशा से ये सोचा है कि प्राइस कुछ ऐसा हो जो आप सभी अफोर्ड कर पाएँ, तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा है। आप इससे ज़्यादा का आपका एक्सपेंस होगा, मुझे मालूम है कि एक हफ़्ते में आप, अगर आप कुछ नहीं भी करते हैं, अगर आप स्टूडेंट भी हैं तो भी आप एक हफ़्ते में इससे ज़्यादा का फास्ट फूड खा जाते होंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको वैसा नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें जीवन में ज़रूरी हैं, पर आप इसमें एनरोल करके चीज़ें सीख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे हम लोग बिना फेस दिखाए एक अच्छा रेवेन्यू बना सकते हैं। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपकी पहली प्रायोरिटी आपकी पढ़ाई होनी चाहिए हमेशा। इसमें आप बेशक एनरोल मत कीजिए, लेकिन आपकी जो एजुकेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पढ़ते हैं तो आपको वो चार साल बाद, पाँच साल बाद पछतावा नहीं होगा। भले ही आपका सिलेक्शन ना हो, पर आप अगर content creation में भी तीन साल बाद आते हैं तो आप और लोगों को पीछे कर पाएंगे अगर आपकी एजुकेशन अच्छी है, अगर आपको अच्छा, आपने जो अपनी पढ़ाई की है उसमें आपने मेहनत की है। कुछ भी आप कर रहे हैं, आपकी पहली प्रायोरिटी आपकी एजुकेशन होनी चाहिए। उसके बाद अगर आप एनरोल करके सीखना चाहते हैं तो आप इसमें COUPON CODE यूज़ कीजिए, ट्रिपल नाइन में आप एनरोल कीजिए, जाइए सीखिए। आगे बहुत सारी सरप्राइज़ आप लोगों के लिए हैं। ये वीडियो काफ़ी गैप के बाद आया, कुछ चीज़ें रहती हैं, आपको मैंने बताया कि ऑफलाइन भी एक बिज़नेस है जहाँ पर मेरा काफ़ी समय जाता है। मैं कंसिस्टेंसी यहाँ पर मेंटेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे थोड़ा समय दीजिए, वैल्यूएबल कंटेंट लाता रहूँगा। आप सब अपना प्यार बनाए रखिए। कमेंट में जाकर ज़रूर बताइए कि क्या मैं अगले हफ्ते से एक ऐसी सीरीज़ चलाऊँ जहाँ पर एक एक चीज़ आप लोगों को बताऊँ। कमेंट में जाकर बताइए मेरी वीडियोस कैसी लगती है आपको, वो भी बताइए। आप लोगों की अप्रिसिएशन मेरे लिए दवाई की तरह होती है, तो ज़रूर जाके अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो अप्रिशिएट कीजिए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप एनरोल करना चाहें तो जाकर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।